हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपका DDU B.ed और फर्स्ट और थर्ड सेमेस्टर का जो है टाइम टेबल जो है जारी कर दिया गया है। सभी लोग ने टाइम टेबल देख ही लिया है। बीएड फर्स्ट सेमेस्टर की बात करें तो चौदह फरवरी से पेपर स्टार्ट है एंड बीएड थर्ड सेमेस्टर की बात करें तो सोलह फरवरी से पेपर स्टार्ट है। ठीक है, अब बच्चों के मन में ज़्यादा कन्फ्यूज़न ये है कि पेपर जो होगा वो सब्जेक्टिव होगा कि ऑब्जेक्टिव होगा, इस पर काफ़ी बच्चे परेशान हैं। ठीक है, डेट शीट तो आ गई, अब क्या चीज़ें पढ़ें, सब्जेक्टिव पढ़ें, ऑब्जेक्टिव है, बहुत सारे डाउट्स हैं। तो उसी डाउट्स को, सारे डाउट्स को इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे और क्या क्या चीज़ें आपको पढ़नी है वो भी सारी चीज़ें यहीं पर डिस्कस होंगी। तो बता दें कि डीडीयू अगर हम बीएड फर्स्ट और थर्ड सेमेस्टर की बात करें तो सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों आपके आएंगे। ठीक है, यहाँ पर आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आएंगे और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे, दोनों देखने को मिलेंगे। क्योंकि बीएड वालों और एमएड की हम बात करें तो यहाँ पर आपकी मिड टर्म परीक्षा नहीं हुई थी, तो मिड टर्म और एंड टर्म दोनों परीक्षा आपकी साथ में होगी, इसीलिए पेपर जो है सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों में रहेंगे। सब्जेक्टिव में आपके जैसे छः क्वेश्चन दिए रहते हैं, आपको तीन क्वेश्चन उसमें से लिखने रहते हैं, और ऑब्जेक्टिव की बात करें तो चालीस एम सी क्यू दिए रहते हैं जो कि वन पॉइंट फाइव मार्क्स के रहते हैं। तो ऐसे ही होंगे आपके सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों पेपर होंगे और आपको कहीं से भी कोई भी बुक और यूपीएच वगैरह की पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कि हमारे चैनल पर आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाएंगी with notes, hand written notes, आपके प्रीवियस ईयर के पेपर प्लस एक्सपेक्टेड एमसीक्यू, सारी चीज़ें आपको यहीं पे मिलेंगी और किसी भी चीज़ की आपकी ज़रूरत नहीं होगी। जो भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में आप पिन करना। एक बार टाइम टेबल पर एक नज़र देख लेते हैं कि अगर हम बात करें तो टाइम टेबल मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है अलग से वीडियो में, उसे आप देख सकते हैं। फर्स्ट सेमेस्टर की fundamental of education, knowledge and curriculum, तो ये है आपका टाइम टेबल। उसके अकॉर्डिंग अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं और चैनल पर बने रहिए, सारी चीज़ें आपको यहीं पर प्रोवाइड की जाएंगी। Okay, thank you.